तुम लोग सोई हुए लोग हो मैं खुलके तुमारे सामने बोल रहा हूं तुम लोग सो गए हो 73% हिंदुस्तान का जो बबर शेर है जो इस देश को चलाता है जो इस देश को आगे ले जाता है वो सो गया यह डर गया है इस देश की सच्चाई है आप कहो जतना कहना अगनिवीर नहीं होगा अगनीवीर नहीं होगा नहीं होगा नभे दो सुनों नमै लोगों मैं से आर्मी में कितना पैसा जाता है वो डिसाइड करते हैं स्वास में कितना जाएगा वो डिसाइड करते हैं किसान बिल वो डिसाइड करते हैं नबे में से आपका कितना नबे में से दलेत आदिवासी पिछडों की कितनी भागीदारी मुझे बताओ नबे में से तीन ओबीसी तीन दलेत एक आदिवासी 90 से 7 आपके और सुनो पता कहां बैठे बड़ी-बड़ी मिनिस्ट्री में नहीं बैठे डिफेंस मिनिस्ट्री में नहीं बैठे, फाइनांस मिनिस्ट्री में नहीं बैठे, कहां बैठे छोटे से कमने में बैठे हैं फीचे और उनको कहा जाता हो तुम लोग चुप हो जाओ जादा भक्वास मत करो नहीं तो तुम्हारा A.C.R. उडा दिया जाएगा A.C.R. समझते हो नहीं समझते Annual Confidential Report जिससे पिछड़े ब्यूरोक्राट्स की दलिद ब्यूरोक्राट्स की आदिवासी ब्यूरोक्राट्स की रोज हत्या होती है A.C.R. नाम समझ लो समझे चुपो गए समझे अब सुणो 90 में से आपके तीन आपकी अबादी 73 परसेंट 73 परसेंट 90 में से तीन आपके आप जानते हो 100 रुपे में से अगर हिंदुस्तान की सरकार 100 रुपे खच करती है आप जानते हो आपकी कितनी भागीदारी है 73 परसेंट जानते हो 100 में से 73 परसेंट की भागीदारी 6 रुपे 10 पैसे सो रुपय का नोट दो मुझे सो रुपय का नोट दो मुझे मैं ठीक सा समझाओंगा आज आपको तो समझेओगे सो रुपय का नोट दो यह रहा सो रुपय का अब छे पैसे की कोई चीज दो मुझे छे रुपय की चीज दो मुझे कोई छे रुपए छे रुपए निकालो जेट से ये लो ये देओ छे रुपए ये लो ये लो ये लो ये ये देखो ये बज़ेट में से सो रुपए गए न अगर सो रुपए बज़ेट में खर्च हुए ये है ये है ये है आपका ये लो देखो अच्छी तरह देखो अच्छी तरह देखो इसको ये हैं तुम्हारी भागी दारी ये कम है इसको तुम्हें उठा के भेग दिना चाहिए 6 और दस पैसे की भागी दारी है तुम लोगों की अन्याए है ये हर रोज तुम्हारे साथ अन्याए हो रहा है ये लो सो रुपए अच्छा अब सुनो अब सुनो राम बंदिर का आपने इन्यागरेशन देखा देखा सबने देखा मुझे बताओ उसमें आपको अधानी दिखा देखा उसका चेरा देखा अम्बानी का चेरा देखा अमिताब बच्चन का देखा अश्वर राय का देखा खोली का देखा किसी किसान का देखा किसी मज़दूर का देखा किसी गरीब का देखा हिंदूستان की राष्टरपती आधिवासी है उसका आपने राम मंदिर में चेहरा देखा क्यों नहीं देखा किूं नहीं देखा किसी डलिट का आपने मंदिर में चेहरा देखा किसी पिछड़े का आपने मंदिर में चेहरा देखा तो फिर अब मैं आपको बताता हूँ आपने नरेंद्र मोधी का चेहरा देखा आप कोगे नरेंद्र मोधी पिछड़े बर का आदमी है और मैं आपको बताता हूँ नरेंद्र मोधी जब पैदा हुए उनकी जात, घाची जात को OPC में डाला गया था, नरेंद्र मोदी OPC नहीं है, नरेंद्र मोदी जनरल कास्ट के है, और नरेंद्र मोदी जनरल कास्ट के गरीब लोगों की भी देक्बाल नहीं करते, तो यह मैं आपसे कहना चाता था, मैं आपसे सिर्फ यह कह रहा हूँ आप अगर नहीं चगोगे अगर आप अपना हक नहीं लोगे भू के मर जाओगे आपके यो बच्चे हैं ना मैंने देखा बारण नसी में रात को मैंने देखा शराब पिये सडक पे लेटे हुए थे शराब पिये सडक पे लेटे हुए थे डिप्रेशन में हैं जानते हैं कि यह कुछ नहीं होने वाला यहां पे अब सुनो अब बात समझो रास्ता अपने मुझसे पूछा मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले एक ही सवाल आपको अपने आपसे पूछना है ठीक है सवाल क्या बताओ मुझे आज जब आप सुबह उटोगे चाहे आप किसान हो मजदूर हो बेरोजगार हो आपको अपने आपसे एक सवाल पूछना है और इस बात को आप गहरी तरीके से समझे गराई से समझे आपको सुबह उटके कहना है ये जो सोने की चिडिया है जिसको हम भारत माता कहते है पूरी दुनिया में इसको सोने की चिडिया कह जाता है इस सोने की चिडिया मेंसे मुझे आज कितना सोना मिला वस यही सवाल है आप सुबह उटो आप किसान हो आप कहो कि मैंने बारत माता के लिए आज अपना कून पसीना दिया मेरी माता ने आज मुझे कितना पैसा दिया यही सवाल है और कुछ सवाल नहीं अब समझाता हूँ आपको सबसे पहला काम गिंती का काम है सबसे पहले देश को बताना है गलित पिछडे आदिवासी इस देश में कितने है उसका तरीका जाती जनगरना है अब उसके बाद मैं आपको रास्ता बता रहा हूँ मैं करांतिकारी बात कर रहा हूँ स्टेज पे यह आपको हिंदुस्तान के टेलिविजिन पे नहीं दिखेगी क्योंकि टेलिविजिन अदानी का है पहला कदब होगा जाती जनगरना उसमें जेनरल कास्त के कितने गरीब है बैकवर्ट कितने है गलित कितने है अदिवासि कितने है उसके बाद जाती जनगरना के साथ इकनोमिक आर्थिक सर्वे उसके बाद बता लगेगा कि पिछडों के पास इस देश का इतना धन है गरीब जेनरल कास्त के पास इस देश का इतना धन है अमीर जेनरल कास्त के पास अरब पतियों के पास इतना धन है पिछडों के पास दलितों के पास आदिवासियों के पास इतना धन है और जिस दिन वो ऐसे उपर लिख दिया जाएगा उस दिन सारे के सारे बबरशेट जग जाएंगे ये रास्ता है अब जब मैंने जाती जनगर्ना की बात की गिंती की बात की नरेंद्र मोधी जी स्टेट पर जाते हैं भाशन देते हैं ऐसे कहते हैं बाईयों और बेहनों भाईयों और बेहनों देश में सिर्फ दो जात हैं एक गरीब है और एक अमीर है देश में जात नहीं है अरे भाई अगर जात नहीं है तो तुम ओभी सी कैसे बन गए जब जाती जनगर्ना का समय आया तो नरेंद्र मोधी ओभी सी शब्द को भूल गए जब पैसे का सवाल आया तो नरेंद्र मोधी ओभी सी शब्द भूल गए पिछडा शब्द भूल गए कहते हैं दो ही जाते नोट बंदी की यह जो सब दुकान डारें को बरबाद कर दिया पिछड़ों को मार दिया तब भूभी सी थे जी एस टी लाए पिछड़ों को मार दिया तब भूभी सी थे चौदा लाग करोर रुपए उन्होंने अधानी जैसे लोगों का कर्ज़ा माफ किया तब भूभी सी थे मैंने जाती चंगरना की बात की सोने की चिडिया की बात की धन को बातने की बात की तो सिर्फ दो जात हैं नरेंद मोधी भूभी सी नहीं आप ही बात समझे और मैं आपको बता रहा हूँ ये मीडिया वाले कुछ भी कर ले कोई भी कुछ कर ले इस तुफान को नहीं रोका जा सकता ये आज नहीं तो कल 70% जग जाएगा वो आस्ते आस्ते जगेगा जब वो जगेगा जब उसको सची चोरी समझाएगी तब इस देश में करांती शुरू हो जाएगी तुफान आ जाएगा आखरी बात आपसे कहना चाहता हूँ आपका नाम क्या है रिशब क्या रिशब सिंग उपर आओ आओ रिशब सिंग को उपर लाओ अब मैं आपको हिंदुस्तान की राजनेती ये पूरा पूरा ड्रामा जो चल रहा है एक मिनट में समझाने जा रहा हूँ ये है रिशब सिंग अच्छे तरह देखो इसको ठीक है अब मान लो मैं रिशब सिंग हम सब रिशब सिंग का जेव काटन जाते हैं मान लो ये ये तू सिक्राटी वाले हैं मान लो यहाँ पे लोगों ने मन बना लिया इसकी जेव काटनी पहला काम क्या करेंगे पहला काम कहेंगे वो रिशब उदर देख उदर देख वो देख पाकिस्तान उदर देख ओई इदर देख वो देख अमिटा बच्चन उदर देखो वो देख अश्वरिया राय ओई उदर देख वो देख क्रिकेट पहला काम ये फिर उपर रिशाप सिंग उदर देखेगा उदर देखो यह पीचर दे बंदा आएगा जेव पात लेगा ठीक है इसका नाम अदानी वो जो यह कर रहा है उसका नाम मोदी और तीसरा यहाँ पे एक बंदा खड़ा रहेगा भयाई मुझे एक डंदा देना देखो और यह तीसरा यहाँ पे एक पीचे होगा एक पीचे होगा और यह तीसरा यहाँ पे डंदा लिए खड़ा होगा एसे एसे डंदा लिए खड़ा होगा अगर किसी ने उल्टी सीरी बा अमिच्षा, ED, CPI, Income Tax, पुलीस, यह सब, मैं काशी मंदर गया, बात समझो आप, मैं काशी मंदर गया, मैं शिप को मानता हूँ, मैं काशी मंदर गया, वहाँ पे पुलीस वालों ने क्या किया, सारे मोबाइल फोन हटा दिये, एक मोबाइल फोन अंदर नहीं आने दिया, क्यों, क्योंकि वो नहीं चाते, कि रावल गांदी की शिप मंदर के अंदर फोटो दिख जाए, उसके बाद, वारा नसी में, सारा सारा सेल फोन का जो नेट वर्क है, उसको डाउन कर दिया, लोग मतलब वीडियो ले रहे हैं, वो वीडियो ना फिलाएं, आप देख ले ना, ये जो मैंने बाश्चन दिया ना, मीडिया में नहीं दिखेगा आप, दिख नहीं सकता, ये सोशल मीडिया में पहलाओ आप, सोशल मीडिया में देखेगा, मीडिया में नहीं दिखा, अच्छा, सोशल मीडिया को भी, वो, अमरीका से कंट्रोल कर रखा है, तो ये मैं आज आप से कहने आया था, मेरा काम, 73 परसेंट को, हिंदुस्तान की सोने की चिडिया का धन दिलवाने का है, मैंने पूछा पिछड़े कितने हैं हिंदुस्तान में हमें नहीं मालूँ, दलित कितने हैं हिंदुस्तान में हमें नहीं मालूँ, आदिवासी कितने हैं हमें नहीं मालूँ, जेनरल कास के घरीब कितने हैं हमें नहीं मालूँ मैं आपसे पूछने चाहता हूँ देश में पिछड़े वर्ग के लोग कितने हैं बताओ बताओ कितने हैं 50% आपका नाम क्या है पूरा नाम गोविन सिंग जाटब जी पिछड़ी जाट के 50% आपने कहा ठीक है दलत कितने 15% आदिवासी कितने 8% 50, 15 राद कितना हुआ 73% 73% अबादी 73% अबादी दलत आदिवासी पिछड़े बहिए शांत हो जाएं अब यहां मैं भीड में पूछना चाहता हूँ यहां पे पिछड़े लोग कितने हाथ उठा के दिखाओ यह देवा 50% दलत कितने हाथ उठा के दिखाओ आदिवासी यहां कम है ठीक है अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ यहां पे मुझे भीड में पिछड़े और जले तकरीबन 50-70% दिख रहे हैं ठीक है अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कंपनियों में मैंने मालिकों की लिस्ट निकाली है 200 सबसे बड़ी कंपनियों की लिस्ट में गलित आदिवासी पिछड़े कितने कितने 60% नहीं है मालिकों में मैंने लिस्ट निकाली है 200 कंपनियों के मालिक में ना एक दलित ना आदिवासी ना पिछड़ा फिर मैंने क्या किया फिर मैंने कहा फिर मैंने कहा ठीक है भईया ये देश के दलित हैं आदिवासी हैं पिछड़े हैं ये मालिक नहीं बनना चाते तो मैंने पता लगाया मैनेजमेंट में कितने लोग हैं सीनियर मैनेजमेंट में दले दादिवासी पिछड़े 73% के कितने बोलो बोलो जीरो एक नहीं है तो जब आप प्राइवेट हस्पताल में जाते हो यहां पे किसे का पैर तूटा तूटा जब आप प्राइवेट हस्पताल में गए आपने पैसा दिया आपने प्राइवेट कॉलेज में पढ़ाई की जब आपने प्राइवेट कॉलेज उनिवर्सिटी में आपने पैसा दिया आपने किसको दिया आपने ना दलित को दिया, ना आदिवासी को दिया, ना पिचले को दिया और ना अपने जेनरल कास्ट के गरीब व्यक्ति को दिया मतलब आपके जेब में से पैसा निकल रहा है और दो तीन परसेंट लोगों के जेब में जा रहा है उन दो तीन परसेंट में ना गरीब जेनरल कास्ट का कोई है, ना आदिवासी है, ना दलित है, ना पिछड़ा है अब सुनिए, अब आप कहोगे मुझे, देखो, हम दलित हैं, हम आदिवासी हैं, हम पिछड़े हैं आप हमारे लिए सपना देख रहे हो, आप चाहते हो कि कॉर्परेट हिंदुस्तान में हम भी जाए, मगर हमें इस सपने को देखने का दम नहीं है आप कह सकते हो कि हमने हार मान ली राहूल गांदी ये सपना देख रहा है मगर हम में वो शम्ता नहीं है हम में वो दम नहीं है हम में वो confidence नहीं है कि हम हिंदुस्तान की सबसे गड़ी कंपनियों के मालिक बने आप कह सकते हो मैं मानूंगा नहीं मगर आप कह सकते हो तो फिर चलो आप कंपनियों में नहीं हो तो फिर मुझे बताओ मीडिया में आपके कितने लोग मीडिया में आपके कितने लोग अब देखो मैडम आपका नाम क्या है हाँ पूरा नाम हाँ नीती तनेजा जी है मीडिया की है ठीक है यह न्यूज तक कंपनी है आपका नाम क्या है पूरा नाम क्या है रक्षा जी अभी वह आऊंगा अब देखिए यहां पर माइक सेल फोन पकड़ी रक्षा यादव है दीशा यादव और यह दीशा यादव जो है यह हिंदुस्तान की सबसे बड़ी मीडिया कंपनी की मालिक कभी नहीं बन सकती है क्योंकि इसके नाम के पीछे यादव शब्द है यह नहीं बन सकती है ये कितना भी पसीना दे दे अपना कितना भी घून दे दे अपना ये पिछले बरकी है ये हिंदुस्तान की मीडिया कंपनी की मालिक नहीं बन सकती है ऐसे ही ये लड़की ये दिन बार कैमरा लिए घुमेगी 24 गंटा कैमरा लिए घुमेगी मगर जो इसके मालिक यसे कहेंगे वो इसको दिखाना पड़ेगा जो ये दिखाना चाहती है वो नहीं दिखाय जाएगा क्यों? क्यूँकि ये पिछले बर की है मीडिया में आपका कोई मालिक नहीं सीनीर मैनेजमेंट में बड़े पत्रक्वारों में आपका एक आदमी नहीं है अब मैं कहता हूं ठीक है पिछले लोग के दले दादिवासी लोग मीडिया में भी नहीं जाना चाहते हैं चलो मीडिया छोड़ो प्राइवेट हस्पताल छोड़ो प्राइवेट युनिवर्सिटी कॉलेज चोड़ो 6050 हाइप कोड़् के जज है 53 परसेंट आप ़ोगों की अबादि है सो जज्ज 73 परसेंट के पास और वो भी छोटे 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 कोड़ो आप मुझे कहोगे हिंदूस्थान में 53 परसेंट को ना corporate हिंदुस्तान में जगे चाहिए ना media में जगे चाहिए ना courts में जगे चाहिए तो फिर मैं आपसे कहता हूँ ठीक है बताओ हिंदुस्तान के bureaucrats में आपके कितने लोग 90 लोग हिंदुस्तान की सरकार को चलाते है ये नरेंद्र मोदी को वहाँ पे बठा रखा है ये हिंदुस्तान नहीं चलाता नरेंद्र मोदी के पास 90 लोग बैठे है समझे बजट बढ़ता है तो ये 90 लोग डिसाइड करते हैं कहा पैसा जाएगा आपके ब्रधान मंत्री को इन चीजों के बारे में समझ नहीं है उनको नहीं मालूम कि बजट कैसे बनता है पैसा कहा कैसे जाता है उनको भाषण देना जानते हैं वो नफरत फैला ना जानते हैं भाषण देना चाहते हैं इसलिए उनको वहाँ बठाया गया है बठाया किसने अधानी ने अंबानी ने इन लोगों ने ठीक है अब सुनिए नप्वे लोगों में से आपके बजेट का एक एक रुपिया एक एक रुपिया ये नप्वे लोग बाड़ते हैं कि डिपेंस में कितना जाएगा अग्नी और योजना होगी या नहीं होगी नहीं नहीं बहाई बहाई सुन लो समझ लो समझ लो समझ लो आपके दिमाग में बात बैठ नहीं रहे हैं आप जितना चिलाना चाहते हो चिलालो जितना आप कहना चाहते हो अगनीवीर नहीं होगा चिलालो कुछ फरक नहीं पढ़ने वाला आप में दम नहीं है आप में दम नहीं है अगनीवीर होगा अगनीवीर होगा क्यों कि आदानी चाहता इसलिए अगनीवीर होगा मोधी चाहता है इसलिए अद्नी वीर होगा कैसे भू क्या दम नहीं है आप में कैसे नहीं होने देखो हो रहा है आप चिलाते हो और कुछ नहीं करते दम नहीं है आप में 70% में धम नहीं है सुलारक मैं बताऊंगा आपको रास्ता मैं रास्त बताऊँगा मगर दम नहीं है तुम लोगों में धन्यवाद और धन्यवाद रिश्रब जी नमसकार जहिन बारत जोड़ो जोड़ से बारत जोड़ो बारत जोड़ो बारत जोड़ो नफरत के बाजार में मुपपत की दिकान खोलो